यदि आप Trading सीखना चाहते हैं, एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनना चाहते हैं, तो इसके लिए Market Wizards सबसे शानदार बुक है। यह आपको Trading के सभी इंपॉर्टेंट लेसन सिखाएगी और आपको एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने में मदद करेगी। इस शानदार बुक को साल उन्नीस सौ नवासी में JACK D SCHWAGER ने लिखा है। यह बुक दुनिया के सबसे सक्सेस traders के इंटरव्यूज का कलेक्शन है, जिसमें Richard Dennis, William O'Neil, Stephen Graham और अन्य शामिल हैं। यह बुक Trading के बारे में एक वैल्यूएबल रिसोर्स है जो हर ट्रेडर के लिए उपयोगी है, फिर चाहे वह बिगिनर हो या फिर एक्सपीरियंस्ड। आप इस बुक में कुछ traders और उनके Trading करियर की बहुत सारी अमेजिंग स्टोरीज सुनेंगे, जिसमें से नंबर एक, एक ट्रेडर जिसने अपने करियर की शुरुआत में कई बार सफाया करने के बाद तीस हजार डॉलर के अकाउंट को अस्सी मिलियन डॉलर में बदल दिया। दूसरा, एक फंड मैनेजर जिसने वह हासिल किया जिसे कई लोग इम्पॉसिबल मानते थे, लगातार पांच वर्षों तक तीन अंकों का परसेंट रिटर्न। तीसरा, अमेरिका के छोटे से शहर का एक ट्रेडर जिसने बहुत ही कम मेहनत से शुरुआत की और आज दुनिया के सबसे बड़े बॉन्ड ट्रेडर में से एक बन गया है। चौथा, एक फॉर्मर सिक्योरिटीज एनालिस्ट है जिसने पिछले सात वर्षों के दौरान 25% से अधिक का एवरेज मंथली रिटर्न हासिल किया है, जो एनुअली 1400% के बराबर है। यह ट्रेडर मुख्य रूप से स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर Trading करता है। पांचवां, एमआईटी से एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर ग्रेजुएट है जिसने Trading के लिए बड़े पैमाने पर कंप्यूटराइज्ड अप्रोच से 16 वर्ष के पीरियड में अपने अकाउंट्स में आश्चर्यजनक रूप से ढाई लाख परसेंट रिटर्न हासिल की है। ये सब इस बुक में शामिल इंटरव्यूज का एक सैंपल मात्र है। यहाँ इंटरव्यू किए गए हर ट्रेडर ने इनक्रेडिबल सक्सेस हासिल की है। इन traders को बाकी सभी से क्या अलग करता है? अधिकांश लोग सोचते हैं कि इनका मार्केट में विनिंग का सीक्रेट फॉर्मूला खोजने से कुछ लेना देना है। सच तो यह है कि जिन traders से जैक ने इंटरव्यू किया, उनमें से किसी भी कॉमन डोमिनेटर का संबंध एटीट्यूड की तुलना में अप्रोच से अधिक था। कुछ ट्रेडर विशेष रूप से फंडामेंटल एनालिसिस का उपयोग करते हैं और अन्य केवल Technical analysis का उपयोग करते हैं। कुछ ट्रेडर घंटों या मिनटों में मैनेज किए गए टाइम होराइजन पर काम करते हैं, जबकि अन्य आमतौर पर उन पोजीशंस को इंप्लीमेंट करते हैं जिन्हें वे मंथ्स या यहां तक कि ईयर्स तक होल्डिंग का इरादा रखते हैं। हालांकि Trading मेथडोलॉजी व्यापक रूप से अलग है। Forthcoming trading attitude and principle में कुछ इंपॉर्टेंट समानताएं रिवील करते हैं। Trading हमारी इकोनॉमी में लास्ट ग्रेट फ्रंटियर में से एक अपॉर्चुनिटी प्रदान करती है। यह उन कुछ तरीकों में से एक है जिससे कोई व्यक्ति छोटे बैंकरोल से शुरुआत कर सकता है और एक्चुअल मल्टी मिलेनियर बन सकता है।
ऑफ कोर्स केवल कुछ हैंडफुल ऑफ इंडिविजुअल से ही इस उपलब्धि को हासिल करने में सक्सेस होते हैं, बट सभी के लिए एटलीस्ट अपॉर्चुनिटी आज भी मौजूद है। जैक आगे कहते हैं कि हालाँकि उन्हें उम्मीद नहीं है कि इस बुक के सभी रीडर्स खुद को सुपर traders में बदल लेंगे, क्योंकि दुनिया इस तरह से काम नहीं करती है। जैक का मानना है कि ये प्रवोकिंग इंटरव्यू मोस्ट सीरियस और ओपन माइंडेड रीडर्स को अपने पर्सनल ट्रेनिंग परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने में हेल्प करेंगे। यह कुछ सेलेक्टेड को सुपर ट्रेडर बनने में भी हेल्प कर सकते हैं। लेकिन सभी का सबसे बेसिक इन्वेस्टमेंट क्वेश्चन यह है कि क्या मार्केट को बीट किया जा सकता है? एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस एक अनएम्बिग्यूस आंसर है कि जब तक आप उन लोगों में नहीं आते जो लक्की हैं, यानी मार्केट को बीट किया जा सकता है या नहीं, यह एक जटिल सवाल है जिस पर दशकों से बहस चल रही है। एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस यानी ईएमएच का मानना है कि मार्केट हमेशा सही प्राइजेस पर है और कोई भी इन्वेस्टर लंबे समय में मार्केट के रिटर्न को बीट नहीं कर सकता। हालाँकि कई इन्वेस्टर्स का मानना है कि ईएमएच गलत है और मार्केट को बीट करने के लिए कुछ भी किया जा सकता है। ईएमएच की सपोर्ट में कुछ सबूत है। उदाहरण के लिए स्टॉक मार्केट ने लंबे समय से एवरेज 10 परसेंट की एनुअल रिटर्न हासिल की है। यह रिटर्न किसी भी इंडिविजुअल इन्वेस्टर की रिटर्न से काफी अधिक है। हालाँकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि ईएमएच केवल एक थ्योरी है। मार्केट में उतार चढ़ाव होते हैं और कभी-कभी इन्वेस्टर मार्केट को बीट कर सकते हैं। ईएमएच का विरोध करने के लिए भी कुछ सबूत हैं। उदाहरण के लिए कई इन्वेस्टर्स ने लंबे समय से मार्केट को बीट किया है। इन इन्वेस्टर्स में वारेन बफेट, पीटर लिंच और जेन ओसबोर्न शामिल है। इन इन्वेस्टर्स ने मार्केट को बीट करने के लिए कई अलग-अलग टेक्निक्स का इस्तेमाल किया है, जिनमें value investment, active portfolio management और डेरिवेटिव का इस्तेमाल शामिल है। अंततः मार्केट को बीट किया जा सकता है या नहीं, यह सवाल एक इंडिविजुअल क्वेश्चन है। कुछ इन्वेस्टर्स ईएमएच में विश्वास करते हैं और वे मानते हैं कि इन्वेस्टर्स को मार्केट को बीट करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अन्य इन्वेस्टर्स ईएमएच में विश्वास नहीं करते हैं और वे मानते हैं कि इन्वेस्टर्स को मार्केट को बीट करने के लिए कुछ भी करना चाहिए। इन्वेस्टर को यह तय करना है कि वह किस थ्योरी पर विश्वास करता है। एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस एक थ्योरी जो बताती है कि मार्केट प्राइसेस कैसे निर्धारित की जाती है और प्रोसेस के इम्प्लीकेशंस पिछली हाफ सेंचुरी के दौरान markets एंड Investing पर अधिक एकेडमिक रिसर्च की फाउंडेशन रहे हैं। यह थ्योरी इन्वेस्टमेंट के लगभग हर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को रेखांकित करता है।
जिसमें risk measurement, portfolio optimization, index investment और ऑप्शन प्राइस निर्धारित आदि शामिल हैं। एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस को इस प्रकार शॉर्ट में प्रेजेंट किया जा सकता है। ट्रेडेड एसेट्स की प्राइस पहले से ही सभी ज्ञात इंफॉर्मेशन को रिफ्लेक्ट करती है। नई इंफॉर्मेशन को रिफ्लेक्ट करने के लिए एसेट प्राइस इंस्टेंटली चेंज हो जाती है, इसलिए मार्केट प्राइस एकदम परफेक्ट होती है। किसी भी इंफॉर्मेशन का उपयोग करके मार्केट से लगातार बेहतर परफॉर्म करना इम्पॉसिबल है, जिसे मार्केट पहले से ही जानता हो। एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस तीन बेसिक फ्लेवर्स में आती है। नंबर एक, weak efficiency. Efficient market hypothesis का रूप यह बताता है कि पिछले मार्केट प्राइस डेटा का उपयोग मार्केट को बीट करने के लिए नहीं किया जा सकता है, यानी technical analysis waste of time है। नंबर दो, सेमी स्ट्रॉन्ग एफिशिएंसी। ईएमएच के इस रूप का तर्क है कि आप पब्लिकली उपलब्ध किसी भी इंफॉर्मेशन का उपयोग करके मार्केट को बीट नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि फंडामेंटल एनालिसिस भी वेस्ट ऑफ टाइम है। नंबर तीन, स्ट्रॉन्ग एफिशिएंसी। ईएमएच के इस रूप का तर्क है कि प्राइवेट इंफॉर्मेशन का उपयोग भी मार्केट को बीट करने के लिए नहीं किया जा सकता है, यानी इनसाइडर Trading रूल को लागू करना भी वेस्ट ऑफ टाइम ही है। यानी रिजल्ट, इस बुक के रीडर्स भ्रमित हैं। ईएमएच यह मानती है कि मार्केट को बीट नहीं किया जा सकता क्योंकि सभी के पास समान इंफॉर्मेशन है। इस तर्क में कंसेप्चुअली एरर है। भले ही सभी के पास समान इंफॉर्मेशन हो, फिर भी यह मानने का कोई कारण नहीं है कि वे मार्केट या सिक्योरिटी के अप्रोप्रिएट प्राइस के संबंध में एक ही डिसीजन पर पहुंचेंगे। फॉर एग्जाम्पल, एक चेस टूर्नामेंट में सभी खिलाड़ी समान रूल्स को जानते हैं और वर्ल्ड चैंपियन द्वारा पिछले खेलों के समान चेस बुक्स और रिकॉर्ड तक पहुंच रखते हैं, फिर भी केवल एक छोटी सी माइनॉरिटी ही बेटर परफॉर्म करती है। यह मानने का कोई कारण नहीं है कि सभी खिलाड़ी समान इफेक्टिवनेस के साथ समान इंफॉर्मेशन का उपयोग करेंगे। मार्केट जो एक महीने में चेस से भी अधिक कॉम्प्लेक्स गेम का रिप्रेजेंटेशन करता है, फिर इसे अलग क्यों होना चाहिए? चेस टूर्नामेंट में कुछ highly skilled players weak players की मिस्टेक्स का फायदा उठाकर मोस्ट ऑफ द गेम्स जीत लेंगे। चेस की तरह कुछ हाईली स्किल्ड मार्केट पार्टिसिपेंट्स से एक ही इंफॉर्मेशन को इंटरप्रेट करने की अपेक्षा करना रीजनेबल लगता है। मार्केट चेस की करंट पोजीशन इसलिए बोलने के लिए मेजोरिटी से अलग और प्रोबेबल मार्केट डायरेक्शन के बारे में वेरिएंट कंक्लूजन तक पहुंचेंगे। इस कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क में अधिकांश लेस स्किल्ड मार्केट पार्टिसिपेंट्स की मिस्टेक्स प्राइसेज को इनकरेक्ट लेवल तक ले जा सकती है, यानी प्राइसेज अननोन इक्विलिब्रियम लेवल से आउट ऑफ लाइन हो जाते हैं, जिससे अधिक स्किल्ड traders के लिए अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है।
ईएमएच के सपोर्टर्स यह तर्क देने में बिल्कुल सही हैं कि मार्केट को बीट करना बहुत मुश्किल है, लेकिन वे रॉन्ग रीजन से करेक्ट हैं। मार्केट में गेन हासिल करने में कठिनाई इसलिए नहीं है क्योंकि प्राइस तुरंत सभी ज्ञात इंफॉर्मेशन को कम कर देती है। यह इसलिए होता है कि प्राइस पर इमोशन का इंपैक्ट बहुत अलग होता है और इसका आंकलन करना लगभग इम्पॉसिबल होता है। कभी कभी इमोशन के कारण प्राइसेस अप्रोप्रिएट प्राइस की किसी भी फेयर वैल्यू से बहुत अधिक बढ़ जाती है। हम इन पीरियड्स को मार्केट बबल्स कहते हैं। अन्य समय में इमोशन के कारण प्राइसेस अप्रोप्रिएट प्राइस की किसी भी उचित परिभाषा से काफ़ी नीचे गिर जाएँगी। हम इन पीरियड्स को मार्केट घबराहट कहते हैं। अंत में शायद अधिकांश समय में इमोशन प्राइसेस पर एक लिमिटेड डिस्टोर्शंस इंपैक्ट डालती है। मार्केट एनवायरनमेंट जिसमें ईएमएच एक रीजनेबल अनुमान प्रदान करती है। इसलिए या तो मार्केट प्राइसेस फेयर वैल्यूएशन के लाइनअप नहीं है, या हमें यह निर्धारित करने के डिफ़िकल्ट टास्क का सामना करना पड़ रहा है कि प्राइस डेविएशन कितना बढ़ सकता है। हालाँकि यह आइडेंटिफाई करना अक्सर पॉसिबल होता है कि मार्केट कब यूफोरिक और पैनिक स्टेट में है, लेकिन यह असेसिंग करने में कठिनाई होती है कि बबल और पैनिक कितनी लंबी चलेगी, जिससे मार्केट को बीट करना इतना कठिन हो जाता है। किसी मार्केट के लिए अप्रोप्रिएट प्राइस का असेसमेंट करने में कोई व्यक्ति बिल्कुल सही हो सकता है, लेकिन बहुत जल्दी पोजीशन लेने से भारी लॉस उठाना पड़ सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक ट्रेडर पर विचार करें जिसने 1999 के अंत में यह डिसाइड किया कि टेक्नोलॉजी स्टॉक्स में ऊपर की ओर तेज़ी से बढ़ोतरी हुई और नास्डैक इंडेक्स 3000 मार्क पर पहुँच गया। हालाँकि बबल फूटने के बाद के डेकेड में मार्केट में कारोबार कहाँ हुआ, इस संदर्भ में यह आंकलन बिल्कुल सही होता, लेकिन हमारे चतुर ट्रेडर शायद टूट गए होंगे, क्योंकि मार्केट पीक पर पहुँचने से पहले 68 परसेंट एडिशनल बढ़ गया था। यह साल 2000 के मार्च में 5048 पर था। traders का मार्केट कॉल फंडामेंटली करेक्ट होता और 10 ईयर प्लस बुल मार्केट में टॉप पर पहुँचने में केवल चार महीने का समय लगता, फिर भी ट्रेड अभी भी एक डिजास्टर ही होता। मार्केट को जीतना इतना कठिन क्यों है? यह समझने के लिए मार्केट की परफेक्शन की धारणा का सहारा लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। यह मानना कि इमोशन प्राइस पर एक मज़बूत और यहाँ तक कि प्रभावशाली प्रभाव डाल सकती है, जिसके क्रिटिकल इंप्लीकेशंस हैं। मार्केट बिहेवियर के इस व्यू के अनुसार मार्केट को बीट करना अभी भी मुश्किल होगा, लेकिन अगर सही कहा जाए तो इसे बीट करना इम्पॉसिबल नहीं है।
वास्तव में इमोशन के इफ़ेक्ट के कारण प्राइसेस ट्रू वैल्यूएशन से आउट ऑफ़ लाइन होने से खुद ही Investing एंड Trading की अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो जाएगी। बढ़ते कॉन्ट्राडिक्टरी एविडेंस के बावजूद ईएमएच के सपोर्टर्स थ्योरी को छोड़ने के इच्छुक बिल्कुल नहीं है, क्योंकि यह risk assessment, optimal portfolio allocation और ऑप्शन प्राइस निर्धारित करने सहित क्रिटिकल फाइनेंशियल एप्लीकेशन की एक वाइड रेंज के लिए बेस प्रोवाइड करता है। हालाँकि अनफॉर्चुनेट फैक्ट यह है कि इन एप्लीकेशन से गलत कंक्लूजन निकल सकते हैं, क्योंकि अंडरलाइंग अजम्पशंस गलत हैं। इसके अलावा एरर्स उन पीरियड्स में सबसे अधिक होंगी जब एरर्स की कॉस्ट सबसे ज़्यादा होगी। कुछ अर्थों में ईएमएच प्रोपोनेंट्स उन, उस प्रवर्बियल आदमी की तरह है जो लैंप पोस्ट के पीछे पार्किंग में गिरी हुई कार की चाबियों को ढूंढ रहा है, क्योंकि लाइट वहीं पर है। ईएमएस की खामियाँ सीरियस और न्यूमरस दोनों ही है। यदि यह सच है तो इम्पॉसिबल हैपनिंग हुई है, और यह भी कई बार। केवल एक उदाहरण का हवाला देते हुए 19 अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी को एस एंड पी फ्यूचर्स में आश्चर्यजनक रूप से 29 परसेंट की गिरावट आई। यदि ईएमएच सही थी तो ऐसी घटना घटित होने की संभावना 160 में से केवल 10 होगी। यह एक प्रोबेबिलिटी जो इतनी इम्पॉसिबल से दूर है कि यह यूनिवर्स में एक स्पेसिफिक एटम को रेंडमली पिक करना और फिर इसे दोबारा सेकंड ट्रायल में रेंडमली पिक करने की संभावना के बराबर है। कुछ मार्केट पार्टिसिपेंट्स ने ऐसे ट्रैक रिकॉर्ड हासिल किए हैं जो एक स्टैटिस्टिकल इम्पॉसिबिलिटी होगी यदि ईएमएच सच होती। प्राइसेस को करेक्ट लेवल पर एडजस्ट करने के लिए एज्यूम्ड मैकेनिज्म एक त्रुटिपूर्ण प्रीमाइसेस पर बेस्ड है, क्योंकि कम जानकार ट्रेडर के एक्शंस या हेजर्स और गवर्नमेंट की एक्टिविटी से इन्फॉर्म्ड ट्रेडर के प्राइस इंपैक्ट को टेम्परेरीली कम किया जा सकता है, जो प्रॉफिट के अलावा अन्य फैक्टर्स से मोटिवेटेड होते हैं। मार्केट प्राइस किसी भी पॉसिबल वैल्यूएशन के बिल्कुल ही आउट ऑफ़ लाइन होना एक कॉमन घटना है। फंडामेंटल न्यूज़ के वेल नोन होने के बाद अक्सर प्राइस में मूव्स यानी उतार चढ़ाव होता है। सभी के पास सेम इंफॉर्मेशन होने का मतलब यह नहीं है कि हर कोई इक्वल एफिशिएंसी के साथ इंफॉर्मेशन का उपयोग करेगा। ईएमएच प्राइसेस पर ह्यूमन इमोशन के इंपैक्ट को शामिल करने में फेल रहती है, जिससे एक की मार्केट प्राइस इंपैक्ट छूट जाता है, जो पूरे इतिहास में कई बार, फॉर एग्जाम्पल मार्केट में बबल और क्राइसिस की तरह फंडामेंटल फैक्टर्स के इन्फ्लुएंस पर डोमिनेट रहा है। बैड न्यूज़ यह है कि ईएमएच संयोग के अलावा मार्केट को बीट करने की पॉसिबिलिटी को खत्म कर देगी। और यहाँ गुड न्यूज़ यह है कि ईएमएच थ्योरेटिकल एंड एम्पिरिकल दोनों ग्राउंड्स पर गहरी इम्परफेक्ट लगती होती है।
तो इस सेक्शन की शुरुआत में क्वेश्चन का आंसर देने के लिए हाँ, मार्केट को बीट किया जा सकता है। हालाँकि ऐसा करना बहुत डिफिकल्ट अवश्य है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। यहाँ जैक बताते हैं कि उनसे अक्सर यह पूछा जाता है कि क्या Market Wizard बनने का टैलेंट बाई बर्थ है या यह हार्डवर्क का मामला है। जैक का स्टैंडर्ड आंसर एक रनिंग एनालॉजी का उपयोग करना है। फिजिकल अनकंडीशनड लोगों को यह कार्य भले ही डराने वाला लगे, लेकिन सफिशिएंट ट्रेनिंग और डेडिकेशन के साथ अधिकांश लोग मैराथन दौड़ सकते हैं। लेकिन केवल राइट फिजिकल विशेषताओं के साथ पैदा हुए कुछ एक ही होते हैं जो सक्षम होंगे, भले ही वे कितनी भी मेहनत करें। Trading के लिए एनालॉजी यह है कि मैराथन दौड़ के समान हार्ड वर्क से एफिशिएंसी अचीव की जा सकती है, लेकिन एलिट लेवल पर परफॉर्म करने के लिए कुछ हद तक बाई बर्थ टैलेंट की भी आवश्यकता होती है। मार्केट के कई Market Wizards द्वारा प्राप्त Trading सक्सेस का लेवल केवल इसलिए संभव है क्योंकि उनके पास कुछ बाई बर्थ स्किल या कुछ इनर रडार है जो उन्हें यह समझने की बेहतर संभावना देता है कि आगे मार्केट क्या करने वाली है। जैक को इसकी परवाह नहीं है कि कोई व्यक्ति Trading के प्रति कितना समर्पित है या वह कितने घंटे Trading स्क्रीन को देखने को तैयार है। वास्तविकता यह है कि इस प्रकार का स्किल अधिकांश लोगों की पहुंच से बाहर होगा। अगर आपने इस एपिसोड से कुछ भी नया सीखा हो और मेरा यह प्रयास आपको पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व अपने कम से कम चार दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।